हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं रिया राठौड़ एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ up exams wallah यूट्यूब चैनल पर। और आप जानते हैं कि इस समय हम लोगों का एक बहुत प्यारा सा और छोटा सा सेशन होता है जो कि हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा महत्वपूर्ण होता है। तो आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो है समिट। और हम हमेशा आपसे कहते हैं कि मंडे टू सैटरडे रात आठ बजे आप लोगों को ये सेशन जो है वो देखने के लिए मिलता है। तो आज हम आपको कराने वाले हैं दो हज़ार तेईस चौबीस के जो इंपॉर्टेंट समिट्स हैं या फिर जो सम्मेलन है। अक्सर क्वेश्चन पूछ लेता है ना कि वर्ल्ड हिंदी समिट कहाँ पर हुआ या जी ट्वेंटी समिट कहाँ पर हुआ, जी सेवन समिट कहाँ पर हुआ, आसियान का समिट कहाँ पर हुआ, या फिर जब हम बात करते हैं नाटो का समिट कहाँ पर हुआ, तो उन सब के ऊपर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं इस छोटी सी क्लास में। आज का पहला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर, फर्स्ट वैश्विक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सम्मेलन, इसका आयोजन कहाँ पर किया गया है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मतलब क्या होता है? जब मानव जैसी सोचने की शक्ति किसी मशीन में फिट कर दी जाए तो उसको कहा जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। यानी जब मशीन भी मानव जैसा सोचने लगे तो वो कहलाती है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो फर्स्ट वैश्विक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या first global artificial intelligence conference ये कहाँ पर होती है? तो ब्रिटेन। ऑप्शन आपका डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। हाँ जी, तो ये आप लोग देख सकते हैं कि global summit on artificial intelligence safety ये कहाँ पर होती है? यूनाइटेड किंगडम, ब्रिटेन बोल लीजिए आप लोग या इंग्लैंड बोल लीजिए। कोप 28 सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो जब हम सीओपी कॉन्फ्रेंस ऑन पार्टीज की बात करेंगे, कोप 28 यूएई दुबई, और इससे पहले कोप 27 शर्म अल शेख कहाँ पर? इजिप्ट में। तो आंसर याद रखिएगा, कोप 28 सम्मेलन ये कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो मैम यूएई, संयुक्त अरब अमीरात यानी कि दुबई। तो दुबई यूनाइटेड अरब अमीरात कोप 28 का आयोजन किया गया है। एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉरपोरेशन या फिर जब हम बात करते हैं अपेक समिट, इसका आयोजन 2023 में कहाँ पर किया गया है? Asian Pacific Economic Corporation. Answer आपका बनता है अमेरिका, यानी ऑप्शन हमारा डी बिल्कुल ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय खनन और संसाधन सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? International mining and resources conference 2023। तो जब हम खनन की बात करते हैं तो आंसर हमारा क्या बनता है? ऑस्ट्रेलिया में इसका आयोजन किया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारत ने संयुक्त रूप से किस देश में बारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन किया गया आयोजन किया था? तो पहले तो बात है कि फर्स्ट वर्ल्ड हिंदी समिट है ना, world Hindi summit, world Hindi summit, world Hindi summit tenth of January 1975 को कहाँ पर? नागपुर महाराष्ट्र, नागपुर महाराष्ट्र। और उसके बाद से इसका आयोजन जो है वो किया जाने लगा। और इस बार कौन सा है? ट्वेल्थ वाला वर्ल्ड हिंदी समिट। तो आंसर हमारा क्या बनता है? फिजी। फिजी की कैपिटल क्या हो जाएगी? सुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर बेटा, विश्व हिंदी सम्मेलन फिजी 2023, 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस किस शहर में आयोजित करी गई है? One zero eight one zero eight Indian science congress और इसका आयोजन किया गया है नागपुर महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। हाँ जी, इनोग्रेट किसने किया था या एड्रेस किसने किया था? तो प्रधानमंत्री मोदी जी, यानी संबोधन किन्होंने किया था? संबोधित किया था मोदी जी ने। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा एट्थ रायसीना डायलॉग इसका आयोजन किया गया था? तो ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन और मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर या जिसको हम बोलते हैं विदेश मंत्रालय। तो आंसर बनेगा ऑप्शन एक और दो बिल्कुल करेक्ट आंसर है। मुख्य अतिथि कौन थी? जॉर्जिया मेलोनी, जो कि इटली की क्या है? पीएम। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस शहर में सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया? बेटा जी एक बात आप याद रखना, एक तो होता है आप लोगों का समिट, समिट का मतलब हो जाएगा जब हम बात करते हैं प्रवासी भारतीय सम्मेलन, और एक होता है कि प्रवासी दिवस या जिसको हम कहते हैं एनआरआई डे। एनआरआई डे कब मनाया जाता है? NRI day ma'am ninth of January. लेकिन जब हम सम्मेलन की या सबमिट की बात करते हैं, सम्मेलन या सबमिट, सम्मेलन या सबमिट, तो ये सम्मेलन और सबमिट कब होता है? तो बेटा ये दो साल में एक बार होता है, दो साल में एक बार, दो साल में एक बार। इसीलिए इस बार हम लोगों ने सिर्फ एनआरआई डे मनाया है, प्रवासी भारतीय दिवस मनाया है, हमने सम्मेलन कहीं पर भी नहीं पढ़ा। तो ध्यान रखेंगे कि 2023 में ये सम्मेलन कहाँ पर हुआ था? इंदौर एमपी। ऑप्शन आपका क्या बनेगा? सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। संयुक्त राष्ट्र महासभा के 78वें सत्र का आयोजन कहाँ पर किया गया है? जब भी आप यूएन की बात करते हो या यूनाइटेड नेशन, तो यूनाइटेड नेशन के ही छह ऑर्गन हैं, कितने? सिक्स पार्ट्स हैं। उसी में से एक हो जाता है आपका UNGA, United Nation General Assembly, और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का 78th वाला सेशन ये न्यूयॉर्क अमेरिका। मोस्टली सारे सेशन आपको यहीं पर देखने को मिलेंगे और डेनिस फ्रांसिस इन्होंने इसकी अध्यक्षता करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। 78th session United Nation General Assembly का न्यूयॉर्क अमेरिका। क्वेश्चन क्या रहा? फोर्टी थर्ड आसियान समिट का आयोजन कहाँ पर किया गया है? आसियान, आसियान की अगर हम बात करेंगे टेन इसमें मेंबर है, क्या अपना प्यारा भारत भी इसका मेंबर है? नहीं है मैम। तिमोर लिस्ते इसका क्या बना है? इलेवंथ वाला मेंबर बना है। और जब आप तैमूर लिस्ते की बात करते हो इसकी कैपिटल क्या हो जाती है? दिल्ली। तो आसियान में एट ए टाइम में कितने मेंबर हो गए मैम? ग्यारह मेंबर आसियान में हो गए हैं। तो आंसर आपका क्या बनेगा? फोर्टी थर्ड आसियान समिट ये जकार्ता इंडोनेशिया में आयोजित करा गया था। ठीक है, फोर्टी थर्ड आसियान समिट कहाँ पर? तो बेटा पांच सितंबर 2023 को जकार्ता इंडोनेशिया। अट्ठारहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन भारत में किया गया, इसकी थीम क्या थी? तो ग्रुप ऑफ ट्वेंटी।
हालांकि अफ्रीकन यूनियन भी अब इसमें ऐड हो गया है। अफ्रीकन यूनियन में खुद कितने देश हैं मैम? पचपन देश हैं। तो ग्रुप ऑफ ट्वेंटी अपने प्यारे भारत ने एटीन्थ वाला सेशन होस्ट किया था। Vasudhaiva Kutumbakam, one earth one family one future इसकी क्या थी? थीम थी। तो one earth one family one future यानी वसुधैव कुटुंबकम, ग्रुप ऑफ ट्वेंटी वसुधैव कुटुंबकम, one earth one family one future. अगला क्वेश्चन है फोर्टी नाइन्थ वाला, जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन जापान के किस शहर में किया गया? तो फोर्टी नाइन्थ वाला जी सेवन शिखर सम्मेलन, क्या भारत जी सेवन का हिस्सा नहीं है? No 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 no, Bharat G twenty का हिस्सा है। तो जब हम जी सेवन की बात करेंगे तो फोर्टी नाइन्थ वाला इसका जो समिट है ये हिरोशिमा में आयोजित करा गया था। अगला क्वेश्चन है, जुलाई दो हज़ार तेईस में नाटो शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया था? फिनलैंड है, अमेरिका है, लिथुआनिया है, या फिर अगर हम बात करते हैं ऑस्ट्रिया। बेटा जब भी आप नाटो की बात करते हो, नाटो का फुल फॉर्म क्या हो जाता है? North Atlantic Treaty Organisation, N A T O, North Atlantic Treaty Organisation. Brussels Belgium में इसका हेडक्वार्टर है और जॉन्स स्टॉल्टनबर्ग इस समय इसके क्या हो जाते हैं? हेड। तो आंसर आपका क्या बनेगा? Lithuania, option C. तेईसवां शंघाई सहयोग संगठन एससीओ शिखर सम्मेलन किसकी अध्यक्षता में आयोजित किया गया है? अगर हम बात करते हैं शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसका जो समिट हुआ है जुलाई चार को दो हज़ार तेईस में, ये कहाँ पर हुआ है? हाँ जी, तो अगर हम बात करते हैं twenty third Shanghai Cooperation Organisation SCO summit, तो भारत है, चाइना है, पाकिस्तान है, रशिया है। तो बेटा एससीओ की बात होगी तो अपने प्यारे भारत ने इसकी अध्यक्षता करी है, ऑप्शन आपका है बिल्कुल ठीक है। विश्व स्वास्थ्य संगठन और आयुष मंत्रालय द्वारा पहले पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया है? ट्रेडिशनल मेडिसिन पर बात होगी ग्लोबल समिट की, अपने भारत का नाम ना आए पॉसिबल ही नहीं, और जब भारत का नाम आएगा तो गुजरात का नाम आप सबको याद रखना है, गुज गुज गुजरात, ऑप्शन आपका बी बिल्कुल करेक्ट है, है ना, गुज गुज गुजरात। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जो है वो ये रहा कि क्वाड शिखर सम्मेलन 2024 की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? वैसे तो ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी के बाद इसका आयोजन होना था अपने प्यारे भारत में, लेकिन क्योंकि 26 जनवरी को हम लोग भी बिजी होते हैं, साथ ही में ऑस्ट्रेलिया का भी नेशनल डे इसी दिन होता है, और जो बाइडन साहब ऑलरेडी मना कर चुके थे, तो भाई इसको स्थगित किया गया, यानी इसको पोस्टपोन किया गया। तो क्वाड शिखर सम्मेलन 2024 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो मैम अपना प्यारा भारत। क्वाड में कौन कौन है? मैम अमेरिका, अपना प्यारा भारत यानी इंडिया है, अमेरिका है, जापान है और ऑस्ट्रेलिया है। ऑस्ट्रेलिया। इतना आप सबको क्या रखना है, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हाँ जी, ये है क्वाड समिट, और क्वाड समिट कहाँ पर होगा 2024 में? इंडिया में। अगस्त 2023 में भारत अफ्रीका अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज सम्मेलन का आयोजन किया गया है और ये कहाँ पर किया गया है? अगर हम बात करते हैं बेटा जी, मोटा अनाज। 2023 मिलेट ईयर था, याद है ना आप सभी को? हाँ, 2023 मिलेट ईयर ही था। तो आंसर आपका क्या बनता है? केन्या नैरोबी, ऑप्शन आपका भी बिल्कुल ठीक है। मई 2023 में जिनेवा स्विट्जरलैंड में वर्ल्ड हेल्थ असेंबली के किस संस्करण का आयोजन किया गया है? तो जब हम बात करते हैं वर्ल्ड हेल्थ असेंबली, इसका 76 वाला एडिशन आयोजित करा गया है जिनेवा स्विट्जरलैंड में, और पीएम मोदी ने इसको क्या किया था? संबोधित किया था, यानी एड्रेस किया था। संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन 2023 की थीम क्या है? तो हमारा जल विभाजक क्षण, पानी के लिए दुनिया को एकजुट करना इसका जो है वो मेन एम है, यानी उद्देश्य है। तो संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन 2023 की थीम क्या हो गई? ऑप्शन है हमारा जल विभाजक क्षण, पानी के लिए दुनिया को एकजुट करना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जो है वो ये रहा कि ग्लोबल बुद्धिस्ट समिट, वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया? हालांकि जब हम बुद्धिस्ट समिट की बात करेंगे, इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? देश की राजधानी दिल्ली, ऑप्शन आपका बी बिल्कुल ठीक है, है ना। बुद्धिस्ट समिट, देश की राजधानी दिल्ली, यानी ऑप्शन आपका क्या बनेगा? बी बिल्कुल ठीक है। अच्छा, वर्ल्ड रोबोट कॉन्फ्रेंस 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो अगर हम रोबोट की बात करेंगे तो वर्ल्ड रोबोट कॉन्फ्रेंस 2023 आंसर आपका बनता है बीजिंग, चाइना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 26वां राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन ये कहाँ पर आयोजित किया गया है? बात यहाँ पर ई गवर्नेंस की हो रही है तो आंसर आपका क्या बनेगा? इंदौर, मध्य प्रदेश। भोपाल में आयोजित सातवें अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म कन्वेंशन 2023 का शुभारंभ किया है और ये किसने किया था? तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया द्रौपदी मुर्मू थी कि कौन थी? हाँ जी, अगर हम बात करते हैं भोपाल में आयोजित सातवें अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म कन्वेंशन 2023, तो मैम प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया यानी द्रौपदी मुर्मू एकदम आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सिक्स्थ हिंद महासागर सम्मेलन ये आयोजित किया गया है और ये कहाँ पर किया गया है? अगर हम बात करते हैं सिक्स्थ इंडियन ओशियन कॉन्फ्रेंस, तो इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? बांग्लादेश, ऑप्शन आपका भी बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व आर्थिक मंच की आर्थिक बैठक इनमें से किस स्थान पर आयोजित करी गई है? हमेशा दावोस स्विट्जरलैंड में ही इसका आयोजन होता है, तो आंसर आपका क्या बनता है? ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट है। पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया गया है? B R I C S, BRICS. BRICS का जो बैंक है उसको कहा जाता है एन डी बी, यानी कि न्यू डेवलपमेंट बैंक। हालांकि फिफ्टींथ वाला ब्रिक्स समिट ये किसने आयोजित करा था? तो साउथ अफ्रीका ने, और सिक्सटींथ वाला कौन कर रहा है? रशिया, रशिया का कजान शहर। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2023 में कर्नाटक के बैंगलोर में विश्व कॉफी सम्मेलन के किस संस्करण का आयोजन किया गया है? बेटा ये तो वर्ल्ड कॉफी समिट है और ये इंडिया ने पहली बार इसको होस्ट करा है, इसका एडिशन हो जाएगा फिफ्थ वाला, ऑप्शन आपका सी बिल्कुल करेक्ट है। अट्ठारहवें पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन और बीसवें आसियान भारत शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया है? बात हो रही है यहाँ पर ट्वेंटी वाला आसियान इंडिया समिट और एटीन्थ वाला ईस्ट आसियान समिट, एटीन्थ वाला ईस्ट आसियान समिट और ट्वेंटी वाला आसियान इंडिया समिट। मैं बताकर आई थी आपको पहले भी कि मैम इंडोनेशिया बिल्कुल एकदम ठीक है।
डन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 91वें इंटरपोल महासभा का आयोजन किया गया है और ये कहाँ पर किया गया है? तो इंटरपोल की 91 वाली बैठक ये आयोजित करी गई है कहाँ पर? वियना, ऑस्ट्रिया। अब आप सभी को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि जब हम इंटरपोल की बात करते हैं तो इसकी स्थापना कब हुई? इंटरपोल, एक तो इसका फॉर्मेशन कब हुआ, फॉर्मेशन, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है। बाकी ये टेलीग्राम ग्रुप है, टेलीग्राम ग्रुप को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप लोगों को पीडीएफ जो है वो मिल जाती है। ठीक है, मुलाकात करेंगे सुबह सात बजे करंट अफेयर के सेशन में। अपना ध्यान रखो, स्वस्थ रहो, मस्त रहो, हंसते रहो, खिलखिलाते रहो और ऐसे ही सीखते रहो मेरे साथ और पूरी टीम के साथ। Thank you so much, bye bye, best of luck, bye.